असलाव अलेकुम आप हैं बागवानी चैनल में दोस्तों आज मैंने मेरे गार्डन का थोड़ ऐसा लुप चेंज किया हुआ है कुछ पॉट्स मैंने इधर उधर करके रखे हुए हैं दिखा थी हूँ आपको मैं अभी आप सब जानते हैं मेरा नीम्बू का प्लांट है वह बड़ा हो चुका है तो इसको मैंने यहां पे इस तरफ के पूले में जो पहले एक जोरा था वर्सकूस के प्लेस में उसको रख दिया है और उसी के सामने एक जोरा को रखा हुआ है क्यूंकि इसमें बहुत सारे फूला यहां फ्लावरिंग हो रही है तो गार्डन को एक नया लुक मिलेगा तो इसलिए मैंने इस तरह से सेंटी की हुई है और यह नीम्बू के प्लांट को तो मेरा पीछे रखा हुआ था तो उसको यहां लाना ही पड़ा क्यूंकि पीछे की तरफ घर का घर हो रहा है तो उनक् इसलिए बुक्र टॉल यह जाल रही है और सपाहिसे और सबसु किनी अब नियुक्ति मैपको यह निचे पनीária हो और मेरे रहना है और संसरी मीश मेरा रही हैas मेरे आवाज में भी कुछ मुश्किल हो सकती है तो आप इसको इपना कीजिए देखिए मेरे कितने सारे स्मेफ लार्स आ रहे है और वहां पे रेक कलर वाला भी आ रहा है तो सब उच्छे से ही अच्छे से चल रहा है कल तक बारिश बहुत हो रही थी लेकिन हाज बहुत अच्छी दूपाई हुई है और सारका सहरा जो मॉस्ट्राइजर था अभी सूपने लग गया है है को पाउट ईए मैं से तो मिट्ठी अभी सुख रही है तो कल शायद पानी देना पर जहें प्रांट्स में बहुत ही जबर दस फ्लावरिंग हो रही है इस सारे से कुछों में इसम फूल आ तो बहुत है अच्छा लग रहा है दोस्तों देखिए जहां कहीं भी देखिए के तो आपको फूल ही फूल नजर आएंगे मेरे एक सवरा में ज्यादा तर मेरे प्लांट्स के फ्लार से इसी कलर में होते हैं दोस्तों नजदिक-नजदिक मैं यही कलर चूस करके लेकर आती रह हूंगी तो कुछ दूसरे कलर्स लें आऊंगी सोच रही हूं एक सब्सक्राय के दूसरे कलर्स भी मैं लगा लूंग़ों इस वोत अच्छे होती हैं इसके फ्लार स देखने में इस देखिए आपको मैं बूसे बता थी हूं मेरा प्लांट पूरा भरा हुआ है कि अ भी तो बस यही सेटिंग आपको बताना था तो मैं वीडियो शूट कर रहे हूँ तो आप भी देख लीजिए निम्बू का पीछे चला गया है ज़रा का सामने आ गया है और बहुत अच्छे फ्लावर्स इसके इतना अच्छा लग रहा है इस कोने में तो देखने में बहुत ही जबर आप दस ही लग रहा है दोस्तों तो आप भी इसी तरह से नए नए प्लांस लगाते रहे हैं मेरे चैनल को सब्स्क्राइक कर दीजिए किसी तुसरी वडियों में मुला साथ होती हुआ है